हलो टू आल मैं हूँ करन और आप देखने ड्राइफ ओ पीस आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ मारूती इंडिया की बहुत ही फेमस गाड़ी का लेटेस्ट अबडेट मारूती इंडिया बहुत जल्द अपनी ओल्टो को फेसलिफ्ट करके इंडिया में लॉंच करने जा रही है अगर आप ये गाड़ी लेना चाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें साथी साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि हमारी लेटेस्ट इंफोर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके औल्टो को इंडिया में एक नए अपतार में पीश किया जा रहा है इस गाड़ी में आपको क्या-क्या फीचर्स मिलने वाले हैं आईए देखते हैं वहीं बात करें डाइमेंशन की तो 3395 के आसपास लंबाई मिल जाती है 1475 के आसपास विट मिल जाती है और तकरीबन 1500 mm के आसपास हाइट मिल जाती है वहीं गाड़ी का विल बेस भी काफी अच्छा मिल जाता है 2465 mm के आसपास गाड़ी का विल बेस मिल जाता है वहीं नई आल्टो का लुक काफी शांदार मिल जाता है फ्रंट में आपको काफी बड़े ग्रिल मिल जाते हैं नियू LED हेड लैम मिल जाते हैं नए फॉग लैम एन रियर में भी नए टेल लाइट का फीचर मिल जाता है वही गाड़ी के साइट प्रुफाइल में आपको 14 इंस टैर का ओप्शन मिल जाता है वही फ्रंट ओर पर आपको manual adjustable ORBM का फीचर मिल जाता है वही बॉडी कलर के साथ वही सेटी के लिहाज से भी इस गाड़ी में काफी अपडेट किया गया है फ्रंट में आपको 2 airbags, EBT plus EBS, reverse parking sensors, camera, speed alert system, ISO fixed chair lock, tubeless tire, engine immobilizer जैसे शांदार फीचर आपको नई auto में मिलने वाले है वही गाड़ी के interior में भी काफी changes किये गए है फ्रंट में आपको soft touch dashboard मिल जाता है और वहीं आपके सफर को सुहना बनाने के लिए इस गाड़ी में 7 inch का infotainment system मिल जाता है जो support करता है navigation, android auto, apple car play और वहीं steering पर आपको audio के controls मिल जाते है सभी doors पर आपको power window के option मिल जाते है manual AC का option मिल जाता है और ये सभी features आपको नई auto में मिलने वाले हैं जो कि इस एक complete family car बनाती है बात करें engine की तो इस गाड़ी में आपको 800cc का petrol engine मिल जाता है वो भी 47 bhp के साथ जो कि 69 nm का talk पैदा करती है नई auto में आपको CNG variant का भी option मिल सकता है वो भी company fitted और ये इंडिया की सबसे सस्तिकार है और वहीं आपको 1 liter petrol engine का भी option मिल सकता है जो कि produce करता है 67 bhp की power वहीं गाड़ी में आपको 5 speed manual transmission और AMT gearbox का option भी मिल जाता है वहीं बात करें इस गाड़ी के price की तो तक्रिबन 3,90,000 से लेकर 5,00,000 रुपे तक इसका price हो सकता है और इस गाड़ी को इसी साल 15 अगस के टाइम इंडिया में launch किया जा सकता है तो कैसी लगी आज की हमारी information कमेंट section में लिखना न भूले अगर आपके कोई सवाल हो तो कमेंट section में जरूर शेर कर सकते है मैं ऐसी ही अपने चैनल पर नई गाड़ीयों और बाइक के अपडेट्स लेकर आता हूँ महनत मेरी प्यार आप सभी का वीडियो को ऐसी लाइक करें, शेर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं ऐसी एक नई वीडियो के साथ, तिल रेन, ड्राइस सेफ